Transaction. रिडम्पशन मतलब रीपर्चेस, रीपर्चेस मतलब पैसा विड्रॉ करना। Redemption Transaction करते वक्त हमें mutual fund को एक तो हम बता सकते हैं उनको फॉर्म में कि हमें इतने पैसे की ज़रूरत है, आप दस हज़ार रुपया हमें दे दीजिए, या फिर हम बोल सकते हैं कि नंबर ऑफ़ यूनिट्स, मुझे चालीस यूनिट या सौ यूनिट विड्रॉ करने हैं, आप यूनिट लिख सकते हो, या फिर आप बोल सकते हो कि ऑल यूनिट्स विड्रॉ कर लो, जितने भी यूनिट्स का जो भी भाव होगा वो मिल जाएगा। But at the time of purchase आप उनको यूनिट स्पेसिफाई नहीं कर सकते हो, आपको सिर्फ अमाउंट बताना होता है कि मुझे एक लाख रुपए के यूनिट्स खरीदने हैं, mutual fund खरीदना है, जितने भी यूनिट्स आ जाएंगे आपको लेना होता है। बट रिडम्पशन के वक्त में आप यूनिट्स भी स्पेसिफाई कर सकते हो, ठीक है। रिडम्पशन करते वक्त में अगर वो अप्लीकेंट जॉइंट अप्लीकेंट्स है तो सारे लोगों ने, सारे यूनिट होल्डर्स ने उसको साइन करनी चाहिए। और हमने रिडम्पशन प्राइस के वक्त में बात की थी कि उस वक्त में कैसा होता है, उसका फॉर्मूला क्या है, N A V minus exit load is equal to redemption price. इस तरह से हमें कैलकुलेट करना होता है। और रिडम्पशन जो होता है mutual fund की एक बहुत खास बात है कि फ्रॉड्स नहीं होने चाहिए, इसलिए mutual fund में mutual fund ना कैश एक्सेप्ट करता है ना कैश पे करता है। तो mutual fund का जो ट्रांजैक्शन होगा, Redemption Transaction, उसका जो पैसा आएगा वो इन इधर इन्वेस्टर के अकाउंट में डायरेक्ट क्रेडिट हो जाता है या फिर उसका रिडम्पशन वारंट निकलता है, रिडम्पशन डीडी निकलता है जो इन्वेस्टर को एड्रेस पे पहुंचता है और फिर इन्वेस्टर अपने अकाउंट में डालता है। एज पर सेबी रूल ये रिडम्पशन रिक्वेस्ट जो है, ये अगर मैंने आज रिडम्पशन रिक्वेस्ट दिया है तो दस दिन के अंदर एज ए इन्वेस्टर मुझे मेरा पैसा वापस मिल जाना चाहिए। अगर नहीं मिलता है तो पंद्रह टका पर एनम के हिसाब से mutual fund कंपनी को मुझे पेनाल्टी देनी पड़ेगी।